डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल Jyotish आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 27 मई 2022 फ्राइडे यानी कि शुक्रवार के दैनिक राशिफल के बारे में। एक बहुत ही सामान्य सा ज्योतिषीय विश्लेषण होता है, आपकी गाइडेंस के लिए राशिफल दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए यह राशिफल एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। दैनिक राशिफल आप अपनी चंद्र राशि से देख सकते हैं और हर राशि के साथ आपको उपाय भी बताया जाएगा। राशिफल की तरफ हम अवश्य अग्रसर होंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर भी एक संक्षिप्त सी नज़र डाल लेते हैं। 27 मई 2022 का पंचांग इस तरह से है। तिथि रहेगी द्वादशी, नक्षत्र रहेगा अश्विनी, योग रहेगा सौभाग्य, करण रहेगा तैतिला और वार रहेगा शुक्रवार और कृष्ण पक्ष चल रहा है। सूर्य देवता 5:26 AM पर उदय होंगे, अस्त होंगे 7:12 PM पर। चंद्रमा मेष में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा अश्विनी और सूर्य महाराज वृषभ में रहेंगे और उनका नक्षत्र रहेगा रोहिणी। विशेष मुहूर्तों की बात करेंगे, ब्रह्म मुहूर्त 4:04 AM से 4:45 AM, अभिजीत मुहूर्त 11:52 AM से 12:47 PM और अमृत काल 6:42 PM से 8:25 PM। अशुभ मुहूर्तों की बात करेंगे, राहु काल 10:36 AM से 12:19 PM और अमृत गुलिक काल सॉरी 7:09 AM से 8:53 AM तक। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आपको घर से निकलना हो तो आपको भैरव चालीसा या फिर दुर्गा चालीसा दोनों में से किसी का भी एक, एक का पाठ आपको करके घर से आज बाहर निकलना है। तो ये था पंचांग। चलेंगे राशिफल पर, शुरुआत करेंगे मेष के साथ। Mesh Rashi के जातकों के लिए आज का दिन अच्छा है। सौम्यता रखिएगा अपने व्यवहार में तो और अच्छा रहेगा। स्टेबिलिटी आती हुई दिख रही है आज आपकी लाइफ में। पैसों से संबंधित भी कुछ अच्छा हो सकता है। किसी ने पैसा आपका उधार लिया हुआ था आपसे, हो सकता है वहाँ से थोड़ा बहुत पैसा आज वापस आ जाए। जितनी अपनी वाणी में मधुरता रखेंगे आज का दिन आपके लिए उतना ही अच्छा जाएगा। जहाँ पे वाणी में कटुता हुई वहीं पे प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगी। ऐसा लग रहा है कि कभी-कभी बहुत कड़वे बोल बोल रहे हैं बीते कुछ दिनों में और वो पर्सनल लाइफ में ज़्यादा हो रहा है और बोल देते हैं उसके बाद पछताते हैं और फिर एक ग्लानि की भावना में, एक गिल्ट की भावना में अपने आप को डुबो देते हैं। तो थोड़ा सा अपने शब्दों के चयन पर कंट्रोल रखेंगे तो आप खुद देखेंगे कि आपकी लाइफ बहुत सिंपल हो जाएगी। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, दिन आज का अच्छा है। अपने करियर को एनालाइज करने के लिए कि किस तरह से और बेटर हो सकते हैं, किस डायरेक्शन में करियर जा रहा है, उसके लिए आज का दिन अति उत्तम है। जहाँ तक बिजनेस की बात है, यदि फैमिली बिजनेस करते हैं तो दिन अच्छा नहीं रहेगा, क्योंकि शायद कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं फैमिली में और उसका एक इम्पैक्ट आज बिजनेस पर पड़ सकता है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, देखिए सेल्फ रिस्पेक्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ठीक है, रिलेशनशिप में है, मजाक चल जाता है, लेकिन यदि आपके पार्टनर आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट का ध्यान नहीं रख रहे तो थोड़ा सा आपको इसके लिए स्टैंड लेना पड़ेगा। वैवाहिक जीवन मिला जुला सा रहेगा। अजीब सा डर, एक अजीब सी इनसिक्योरिटी आज आपके मन में कई चीज़ों को लेकर रहेगी, जिसका एक इम्पैक्ट आपके वैवाहिक जीवन पर भी पड़ेगा। स्टूडेंट्स से ये कहूँगा कि भरोसा बहुत ईजीली कर रहे हैं कई लोगों पर और इसका एक नकारात्मक प्रभाव आपको बहुत जल्दी मिल सकता है। जहाँ तक सेहत की बात है, गले से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका नवा स्थान यानी कि भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो भाग्य का कहीं ना कहीं तो साथ मिलेगा ही, लेकिन मुझे लग रहा है कि उसका ज़्यादा आज उपयोग आप नहीं कर पाएंगे। आपके लिए उपाय यह है कि आपको लक्ष्मी माता का ध्यान करते हुए लक्ष्मी चालीसा का दो बार पाठ करना है। तो अंक है आपका छः, शुभ कलर है आपका रेड और भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। है Taurus यानी कि वृषभ की तरफ। आज का दिन आपके लिए आ, अच्छा है, बस एक चीज़ मुझे लग रही है कि गुस्सा थोड़ा ज़्यादा रहेगा और वो गुस्सा आपके आसपास के ही किसी व्यक्ति पर उतर सकता है, तो गुस्से पर कंट्रोल कीजिए, वरना तो दिन आज का बहुत अच्छा है। बहुत अवेयर रहेंगे, बहुत जागरूक रहेंगे हर चीज़ को लेकर। कोई इच्छा आपकी पूरी हो सकती है, लाभ प्राप्ति का भी आज बहुत अच्छा योग है। कुछ नई शुरुआत यदि अपने जीवन में करना चाह रहे थे तो उसके लिए भी आज का दिन अत्यंत शुभ है। काफ़ी स्पिरिचुअल भी फील करेंगे। एक जो बैलेंस आप अपने निजी ज़िंदगी में और प्रोफेशनल लाइफ में ढूंढ रहे थे, जो नहीं मिल पा रहा था, या किसी भी और संदर्भ में बैलेंस जो ढूंढ रहे थे, वो आज आपको प्राप्त हो सकता है। बहुत अच्छा दिन है, आज के दिन का आपको लाभ उठाना है। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं यहाँ पे भी सब कुछ अच्छा दिख रहा है। अपने कलीग्स का आज साथ मिलेगा, कोई प्रॉब्लम हो तो सबके एक टीम वर्क के कारण आपकी कोई भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो सकती है। जहाँ तक बिजनेस की बात है, ग्रोथ के चांसेस हैं, बिजनेस को आगे बढ़ाने के चांसेस हैं। आज अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं, उनका ध्यान आपको करना होगा, यानी कि उनको समझना होगा, परखना होगा और फिर उनको यूटिलाइज करना होगा। लव लाइफ पे चलते हैं, जो लोग रिलेशनशिप में हैं, यदि अपने रिलेशनशिप को शादीशुदा ज़िंदगी की तरफ लेके जाना चाहते हैं तो उसकी प्लानिंग के लिए दिन अच्छा है। वैवाहिक जीवन के हिसाब से थोड़ा सा नकारात्मक दिन है। कुछ बातें ऐसी शायद हो रही हैं जो आपको थोड़ा उदास रखेंगी आज। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि थोड़ी प्लानिंग पर ध्यान दीजिए, प्लानिंग पर ध्यान बिल्कुल भी नहीं है। सेहत के हिसाब से हाई बीपी की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। सर्वाष्टक बता रहा है कि आठवां स्थान अत्यंत बली है, अचानक से धन लाभ हो सकता है।
आपके लिए उपाय यह रहेगा कि आपको दुर्गा चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका नौ, शुभ कलर है आपका ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी फाइव परसेंट। अब चलते हैं Gemini यानी कि मिथुन की तरफ। आज का दिन बहुत अच्छा है आपके लिए। आज सुबह सुबह ही कोई अच्छी न्यूज़ मिल सकती है, बहुत अच्छी कोई राय भी आपको दे सकता है, कोई गाइडेंस, कोई कभी-कभी होता है कि हम किसी उलझन में होते हैं और अचानक से कोई आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोई बात कह देता है और वो हमारे सिचुएशन पे बहुत सही बैठती है, हमें एक तरह से उसका सॉल्यूशन मिल सकता है, मिलता है। और आज ऐसा ही आपके साथ हो सकता है कि कोई ना कोई ऐसे ही आपसे कुछ कह देगा और शायद वो आपके लिए एक गाइडेंस का काम कर दे। कुछ प्रॉब्लम्स चल रही थी तो मैं यही कहूँगा कि उनको सुलझाने की कोशिश कर लीजिए। हो सकता है थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ भी करना पड़े, क्योंकि यदि वो प्रॉब्लम्स खिंचती ही जा रही हैं तो कोई फ़ायदा नहीं उसको और स्ट्रेच करने का। जो भी चेंजेस आ रहे हैं लाइफ में उनको एक्सेप्ट करने की कोशिश करेंगे तो दिन और अच्छा रहेगा। दिन के अंतिम भाग में थोड़ा गुस्सा ज़्यादा रह सकता है, उस पर थोड़ा कंट्रोल करेंगे तो पूरा दिन आपका बहुत अच्छा जाएगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं ईगो क्लैशेस हो सकते हैं और वो आपके लिए थोड़ा सा आज नकारात्मक प्रभाव लेकर आएंगे। जहाँ तक वैवाहिक, जहाँ तक बिजनेस की बात है, आ, मुझे लग रहा है कि आसपास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं आपके, लेकिन आप थोड़ा लेड बैक सा एटीट्यूड है आपका, मतलब कि चलो ठीक है जितना आ रहा है उतना ही काफ़ी है। इसको बदलिए और मौके का लाभ उठाइए। लव लाइफ पे चलते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा एक दूसरे से एक ब्रेक की ज़रूरत है आपको, ब्रेकअप की नहीं लेकिन ब्रेक की, मतलब कि यदि एक दूसरे के साथ बहुत ही ज़्यादा टाइम बिता रहे हैं, एक दूसरे का सर खा रहे हैं, एक दूसरे से बस लड़ ही रहे हैं, तो थोड़ा दो तीन दिन एक दूसरे से अलग बिताइए, उससे सोचने का भी मौका मिलेगा आपको और दोबारा रिलेशनशिप में एक फ्रेशनेस भी आ पाएगी। वैवाहिक जीवन के हिसाब से इमोशंस थोड़े ज़्यादा रहेंगे। इसके साथ ही आपको अपने लाइफ पार्टनर के इमोशंस को भी समझने का प्रयास आज करना होगा तो अच्छा रहेगा। स्टूडेंट्स के लिए अत्यंत शुभ दिन है, बहुत अच्छा दिन है स्टूडेंट्स के लिए। लाभ आज कुछ ना कुछ अवश्य होगा, कुछ ना कुछ अच्छा आज आपको प्राप्त हो सकता है। कोई एग्ज़ाम यदि आज आपका है तो बहुत अच्छा करेंगे। सेहत के हिसाब से हाई बीपी की प्रॉब्लम तंग करेगी। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका सातवां स्थान अत्यंत बली है, तो बिजनेस करते हैं और यदि कुछ बहुत बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं, कहीं पे लगाने के बारे में सोच रहे हैं, तो मैं ये नहीं कह रहा कि मत कीजिए, लेकिन थोड़ा सा उसके लिए कंसल्टेशन ले लीजिए किसी से। आपके लिए उपाय यह है कि आपको दुर्गा चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है पिंक, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी फाइव परसेंट। चलते हैं cancer यानी कि kark Rashi की तरफ।
थोड़े निर्णय गलत ले रहे हैं आज कल, आजकल मतलब कि पिछले कुछ दिनों से भी और आज भी शायद ले लेंगे। या फिर दूसरी चीज़ ये हो सकती है कि कोई डिसीजन आपको लेने होते हैं तो बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, परप्लेक्स्ड हो जाते हैं, डबल माइंडेड हो जाते हैं। इस चीज़ पर थोड़ा कंट्रोल करेंगे, इस चीज़ को थोड़ा ठीक करने की कोशिश कर लीजिए, क्योंकि मुझे लग रहा है आने वाले कुछ ही हफ्तों में आपको कुछ और बड़े निर्णय लेने पड़ सकते हैं। कुछ चीज़ डिले कर रहे थे या टाल रहे थे, उस चीज़ को पूरा कर लीजिएगा, वरना आगे चलकर वह आपको तंग करने वाली है। थोड़ी अथॉरिटी आपको लाइफ में अपनी लानी पड़ेगी आज। थोड़े लॉजिकल भी होइए, ऐसा लग रहा है थोड़ा इमोशंस का आपके ऊपर ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है। प्रैक्टिकलिटी से, लॉजिकल चीज़ों से थोड़ा सा आपका जो आपका जो मस्तिष्क है वो थोड़ा उससे दूर है, मतलब कि जो भी कर रहे हैं उसको इमोशंस के बहाव में कर रहे हैं। कई लोगों से, कई लोगों से तो नहीं, कुछ लोगों से आज आपके वाद विवाद हो सकते हैं। ऐसा लग रहा है कि दिन के अंतिम भाग में बहुत ही इमोशनली लो फील करेंगे और उसका कोई एग्जैक्ट रीज़न आपके पास नहीं होगा, लेकिन शायद कई चीज़ों का मिश्रण होगा जो थोड़ा आपको लो फील करवाएगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, आज हार्ड वर्क का दिन है, लेकिन मुझे लग रहा है कि बहुत ज़्यादा कार्य आपको करना पड़ रहा है, ना केवल प्रोफेशनल लाइफ में, इवन पर्सनल लाइफ में भी बहुत काम करना पड़ रहा है। इसके कारण जो बॉडी है, माइंड है, वो थोड़ा आज स्ट्रेस्ड फील करेगा। बिजनेस के हिसाब से दिन ठीक ठाक सा है। मुझे लग रहा है कि आपको थोड़ा सा अब अथॉरिटी रखनी पड़ेगी अपने बिजनेस में। पिछले तीन चार दिनों से आपके जो एम्प्लॉयज़ हैं ये या जो भी आपके आसपास हैं वो आपको आ, या तो रिस्पेक्ट नहीं कर रहे या आपके डिसीजंस को नहीं मान रहे, तो थोड़ा अथॉरिटी लाने की कोशिश कीजिए। लव लाइफ पे चलते हैं। अच्छा दिन नहीं है आज का, आ, थोड़ा नेगेटिव फील करेंगे, न केवल आप बल्कि आपके पार्टनर भी, एक नकारात्मकता रहेगी दोनों के बीच में। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, यहाँ पर मुझे लग रहा है कि आप बिल्कुल भी समझ नहीं पा रहे हैं अपने लाइफ पार्टनर को। वो चाहते हैं कि आप थोड़ा सा उनके साथ बातचीत ढंग से करें या जो भी वो आपसे कन्वे करना चाहते हैं मैसेज, आप उसको समझ नहीं पा रहे और यही आपके लिए थोड़ा नकारात्मक आज हो सकता है। जहाँ तक सेहत की बात है, जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा सा आपको अपने दोस्तों से दूरी बनानी पड़ेगी, न केवल आज बल्कि आने वाले समय में भी, क्योंकि उनके साथ बहुत ज़्यादा समय व्यतीत कर रहे हैं और वो आपके स्टडी पर एक इम्पैक्ट डाल रहा है। इस पर थोड़ा काम कीजिएगा। सेहत के हिसाब से यदि आपको हृदय संबंधित कोई रोग है तो आज बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका छठा स्थान अत्यंत बली है, तनाव रहेगा, किसी न किसी चीज़ को लेकर आज थोड़ा तनाव ज़्यादा रहेगा।
उपाय है दुर्गा चालीसा का एक बार पाठ करके दुर्गा जी की एक बार आरती कीजिएगा और लक्ष्मी चालीसा का भी एक बार पाठ कीजिएगा। शुभ अंक है आपका सात, कलर है गोल्डन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं Leo यानी कि सिंह की तरफ। आज का दिन आपके लिए अच्छा है क्योंकि सुबह सुबह ही कोई सकारात्मक न्यूज़ आ सकती है जो आपको उत्साहित करेगी। घर में अच्छा माहौल रहेगा, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, फाइनेंशियल सिक्योरिटी रहेगी। पैसों के संदर्भ में कुछ अच्छा सुनने को मिल सकता है, कुछ अच्छा प्राप्त हो सकता है। जिस चीज़ में मेहनत कर रहे थे उसके अच्छे परिणाम मिल सकते हैं। मैं ये कहूँगा कि कभी-कभी जल्दबाजी में किसी चीज़ की डिटेल नहीं आप देख पाते और उसके कारण जो आपका अपना पोटेंशियल है आप उसको अचीव नहीं कर पा रहे। कुछ भी करें, कुछ भी नया करें, कुछ भी स्टार्ट करें तो पहले डिटेल्स पर काम कीजिएगा, रिसर्च कीजिएगा, उसके बाद ही कुछ स्टार्ट कीजिएगा। आज इमोशनली ड्रिवन होकर यानी कि इमोशंस के बहाव में आके कोई भी निर्णय मत लीजिएगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं अत्यंत शुभ दिन है। कुछ बहुत अच्छा आपके कार्य क्षेत्र में आज आपके साथ हो सकता है, भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, थोड़ा इंस्पिरेशन चाहिए आपको, मोटिवेशन चाहिए। ऐसा लग रहा है कि क्योंकि चीज़ें उस हिसाब से नहीं हो रही जैसी आप चाहते हैं, इसी कारण थोड़ा मोटिवेशन कम हो गया है। तो वो मोटिवेशन जो खो खो गया है उसको ढूंढने का प्रयास कीजिए। लव लाइफ पे चलते हैं, थोड़ा रिलैक्स्ड एटमॉस्फेयर रखिए। बहुत ही ज़्यादा टेंस हो चुका है सब कुछ आप दोनों के बीच में, थोड़ा सा रिलैक्स रखिए। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, यदि आप फैमिली प्लानिंग के बारे में सोच रहे थे तो काफ़ी चीज़ों को आप कंसीडर कीजिए, उसी के बाद कोई निर्णय लीजिएगा। स्टूडेंट्स के लिए दिन ठीक ठाक है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि आगे के बारे में कुछ ज़्यादा ही सोच रहे हैं और उसके कारण करंटली क्या करना है उस पर फोकस आपका थोड़ा कम हो गया है। सेहत के हिसाब से चेस्ट संबंधित रोग तंग करेंगे। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, पांचवा स्थान अत्यंत बली है। किसी क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। उपाय है दुर्गा चालीसा और लक्ष्मी चालीसा का दो दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका चार, शुभ कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी फाइव परसेंट। चलते हैं कन्या यानी कि Virgo की तरफ। आज का दिन आपके लिए ठीक ठाक सा है और थोड़े उत्साहित रहेंगे फ्यूचर को लेकर। हो सकता है कुछ अच्छा होने वाला है, उसको लेकर थोड़े उत्साहित रहेंगे। कहीं से किसी का साथ नहीं मिल रहा था, कोई हेल्प नहीं मिल रही थी, तो वो हेल्प आपको आज मिल सकती है। कोई आपको बहुत अच्छी सलाह भी दे सकता है, कहीं से आपको गाइडेंस चाहिए थी वो भी आपको मिल सकती है। उसके साथ ही आज का दिन सेल्फ एनालिसिस का है। देखिए कि लाइफ किस डायरेक्शन में जा रही है, कहाँ ठीक करना है, कहाँ और बेटर हो सकते हैं। इन सब चीज़ों के लिए आज का दिन आपका बहुत अच्छा है।
कोई आपसे यदि आर्ग्यूमेंट करता है तो डर मत जाया कीजिए। उस आर्ग्यूमेंट का लॉजिकल और ग्रेस में रह के, यानी कि जो भाषा की मर्यादा है उसमें रह के ही आप जवाब दीजिए, लेकिन डरिए मत, क्योंकि ऐसा लगता है कि आर्ग्यूमेंट से या डिस्कशन से भाग जाते हैं और फिर उसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट आपकी इमेज पे पड़ता है। दिन के अंतिम भाग में थोड़ा गुस्सा ज़्यादा रह सकता है। गुस्से से ज़्यादा मुझे ये लग रहा है कि कोई अनिश्चितता रहेगी लाइफ में, कुछ काम अटक रहे होंगे, वो चीज़ दिमाग में चलने शुरू हो जाएंगी और उसके कारण थोड़ी प्रॉब्लम बढ़ जाएगी। करियर पे चलते हैं, गवर्नमेंट जॉब करते हैं, गवर्नमेंट सेक्टर से जुड़ा कुछ भी करते हैं, अच्छा दिन रहेगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, थोड़ा सा अनिश्चितता रहेगी आज, बहुत कंफ्यूज रहेंगे आगे वाले आने वाले कुछ दिनों को लेकर। लव लाइफ पे चलते हैं, एक दूसरे को जानने की कोशिश कीजिए। यदि अभी अभी रिलेशनशिप स्टार्ट हुआ है तो थोड़ा और पहचानिए एक दूसरे को, तभी अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन में एक ही चीज़ कहूँगा कि इतना कुछ आपके आसपास चल रहा है, उसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट आज आपके वैवाहिक जीवन पर पड़ सकता है। स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा रहेगा। जो भी आपका सब्जेक्ट है, जो भी आप पढ़ते हैं, जो भी आपका फील्ड है, उसमें बहुत अच्छा आप आज पढ़ पाएंगे, रिटेंशन अच्छा रहेगा। कोई एग्ज़ाम यदि आपका आज पड़ता है तो उसमें भी बहुत अच्छा करेंगे। सेहत के हिसाब से सर से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका चौथा स्थान अत्यंत बली है, तो इमोशंस के बहाव में आकर कोई भी निर्णय आज मत लीजिएगा। आपके लिए उपाय है कि आपको दुर्गा चालीसा, लक्ष्मी चालीसा का एक एक बार पाठ करके दुर्गा जी की एक बार आरती करनी है। शुभ अंक है दो, शुभ कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी, सेवेंटी परसेंट। अब चलते हैं Libra यानी कि तुला की तरफ। मिला जुला सा दिन रहेगा आज। इतना कुछ चल रहा है पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में कि आज आपका मन करेगा कि सब कुछ एक जगह ठहर जाए और कुछ ना करना पड़े। अगर सोए हुए हैं तो आप सोए रहें, बेड में पड़े रहें, क्योंकि इतना कुछ आसपास चल रहा है कि आपका उनमें से कई चीज़ों पर कंट्रोल नहीं है, कई लोगों पर कंट्रोल नहीं है, इवन अपने इमोशंस पर भी कंट्रोल नहीं है। तो ये सब आपको आज जो आपके मन में जो भाव रहेगा वो यही रहेगा कि काश सब कुछ थम जाए और आज कुछ ना करना पड़े। तो थोड़ा सा अजीब सा आज आप फील करेंगे। कुछ अच्छा प्राप्त ज़रूर हो सकता है क्योंकि धन योग तो बने हुए हैं नवांशा में, लेकिन क्या आप उसका फ़ायदा उठा सकते हैं जिसका मुझे थोड़ा सा चांसेस कम लग रहे हैं। मुझे लगता है कि आपको किसी बड़े से, किसी मैच्योर व्यक्ति से, किसी बुद्धिमान व्यक्ति से बात करने की ज़रूरत है। उनसे अपने कष्ट शेयर कीजिए, हो सकता है आपको निवारण मिल जाए। और ट्रस्टवर्दी लोगों की कमी है शायद आपके लाइफ में। आप लोगों, आपके आसपास वह लोग नहीं हैं जिन पे आप आंख बंद कर कर भरोसा कर सकते हैं। वैसे ऐसे लोग बहुत कम ही होते हैं, लेकिन शायद इस समय में आपके जीवन में कोई भी ऐसा नहीं है। गुस्सा थोड़ा ज़्यादा रहेगा, रात के समय, दिन के अंतिम भाग में गुस्सा, फ्रस्ट्रेशन थोड़ा ज़्यादा रहेगा। करियर पे चलते हैं जो लोग जॉब करते हैं, यहाँ पे अच्छा ही दिख रहा है सब कुछ। भले ही पर्सनल लाइफ पे कुछ भी नकारात्मक चल रहा हो, आपका जो प्रोफेशनलिज्म है वो उसको आपके करियर पे कोई इम्पैक्ट नहीं डालने देगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, यहाँ पे धोखा मिल सकता है। आज बहुत सावधान आपको रहना है। धोखा मिल सकता है, फ्रॉड हो सकता है, बहुत सावधान रहिएगा। लव लाइफ पे चलते हैं। मुझे लग रहा है एक, एक ब्रेक चाहिए आप दोनों को, मतलब कि एक दूसरे से नहीं, कहीं साथ में निकल जाइए, एक ट्रिप पे निकल जाइए, उससे जो भी नकारात्मकता आ गई उसमें बहुत हद तक कमी आएगी। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, एक दूसरे को समझने का मौका मिलेगा। यदि बहुत ज़्यादा इश्यूज चल रहे थे तो आज भाग्य साथ देगा उनको सॉल्व करने के लिए। अच्छा दिन है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, आपसे मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि बेसिक्स क्लियर नहीं है और आप आगे बढ़े जा रहे हैं, और यही आगे चलकर आपको एक नकारात्मक प्रभाव भी दे सकता है। सेहत के हिसाब से हाई बीपी तंग करेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से तीसरा स्थान अत्यंत बली है। कम्युनिकेशन पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, भाई बहनों से झगड़े हो सकते हैं। उपाय है लक्ष्मी चालीसा, दुर्गा चालीसा का एक एक बार पाठ करना है और लक्ष्मी जी की एक बार आरती करनी है। शुभ अंक है छः, कलर है गोल्डन, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी परसेंट। अब चलते हैं Scorpio यानी कि वृश्चिक की तरफ। आज का दिन आपके लिए अच्छा है। आज बैलेंस रहेगा दिन में, जिसकी कभी-कभी आपकी लाइफ में थोड़ी कमी आ जाती है। मानसिक तौर पर, शारीरिक तौर पर, भौतिक जीवन में हर तरफ आज बैलेंस दिख रहा है। लाइफ आगे बढ़ेगी, जहाँ पर ज़िंदगी थम सी गई थी वो ज़िंदगी आगे बढ़ेगी। एम्बिशियस रहेंगे, लीडरशिप दिखाने का मौका मिल सकता है। फोकस मत हटाइएगा अपना। कभी-कभी फोकस हट जाता है आपका, लेकिन आज लग रहा है कि फोकस रहेगा, दृढ़ता रहेगी। कुछ ना कुछ अच्छा आज आपके साथ हो सकता है। आपकी लाइफ में, आपके फैमिली लाइफ में भी जो दिक्कतें आ रही थी उनका भी निवारण आज आपको प्राप्त हो सकता है। बहुत अच्छा दिन है। अपने ऊपर कॉन्फिडेंस बहुत रहेगा, अपने को समझने का मौका आज मिलेगा। अत्यंत शुभ दिन है, लाभ उठाइएगा। करियर पे चलते हैं जो लोग जॉब करते हैं, आपसे मैं यही कहूँगा कि थोड़े इम्पार्शियल या कहिए पार्शियल हो जाते हैं, सॉरी इम्पार्शियल नहीं, मतलब कि आप किसी व्यक्ति से बहुत अच्छी तरह से बात कर रहे हैं और किसी से बहुत बुरी तरह से बात करते हैं, और ये चीज़ लोगों के नज़र में आ रही है, और इसके कारण आपके जो दुश्मन हैं, आपके जो ऐसे लोग हैं जो आपको पसंद नहीं करते, उनकी जो गिनती है वो बढ़ते जा रही है। मैं ये कहूँगा कि देखिए, जब जहाँ पे जॉब करते हैं वहाँ पे एक नेचर आपका ऐसा होना चाहिए कि जिसको कहते हैं कि स्टेबल, कि ना ही ज़्यादा किसी से बहुत ज़्यादा दोस्ती, जैसा दोहा है कि ना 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 काहू से दोस्ती ना काहू से बैर, तो वैसा ही यदि आपका एक नेचर रह सकता है आपके कार्य क्षेत्र में तो आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा, क्योंकि ये चीज़ आपको आगे चलकर भी प्रॉब्लम देगी। जहाँ तक बिजनेस की बात है, यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम मुझे दिख रही है क्योंकि आज थोड़े लॉसेस आपके हो सकते हैं। लव लाइफ पे चलते हैं, जो लोग रिलेशनशिप में हैं, आज आपके लॉयल्टी का टेस्ट हो सकता है, कमिटमेंट का टेस्ट हो सकता है। वैवाहिक जीवन के हिसाब से दिन अच्छा रहेगा, बैलेंस दिन रहेगा, स्टेबिलिटी रहेगी, एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह से समझेंगे, एक दूसरे के पूरक होंगे। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि अपनी नॉलेज को और इंक्रीज कीजिए। कभी-कभी क्या होता है कि आप ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं और उसके कारण अपने पोटेंशियल तक नहीं पहुंच पाते। सेहत के हिसाब से लंग्स से संबंधित और सांसों से संबंधित ब्रीदिंग इश्यूज आपको तंग कर सकते हैं। ऑलरेडी यदि कुछ है, क्योंकि यूजुअली होता है, जलीय तत्व की राशि है तो कभी-कभी इनको ब्रीदिंग इश्यूज, कफ रोग होते हैं। यदि ऐसा है तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा अपनी सेहत का। आपके लिए सर्वाष्टक के हिसाब से दूसरा स्थान अत्यंत बली है। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि थोड़ी अपनी नॉलेज को और गेन कीजिएगा। मैं भौतिक जीवन के हिसाब से नहीं कर रहा हूँ, थोड़ा आध्यात्मिक नॉलेज को और बेटर करेंगे तो आपके लिए और अच्छा रहेगा। आपके लिए उपाय है लक्ष्मी चालीसा और काली चालीसा, दोनों का दो दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका सात, कलर है आपका वाइट और भाग्य प्रतिशत है 75%। अब चलते हैं Sagittarius यानी कि धनु की तरफ। दिन थोड़ा मिला जुला सा है क्योंकि कहीं कहीं पे थोड़ा इमेच्योर सा बिहेव आपका हो सकता है, या हो सकता है आपके लाइफ में जो बड़े हैं, सीनियर्स हैं आपके प्रोफेशनल लाइफ में, पर्सनल लाइफ में, उनकी तरफ से जो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे वो उन वो आपको चीज़ नहीं प्राप्त होगी। तो ये थोड़ा सा आपको तंग करेंगे। कुछ नयापन लाने का दिन है आज। लाइफ कहीं पे यदि मोनोटनस हो गई है तो थोड़ा सा चीज़ों में बदलाव कीजिए। ऐसा लग रहा है कि हर रोज़ लाइफ में कोई चैलेंजेस आ रहे हैं और ये चीज़ आपको बहुत परेशान कर रही है। तो मैं यही चीज़ आपसे कहूँगा कि ठीक है, अग्नि तत्व की आपकी राशि है तो एक योद्धा हैं आप। हर चीज़ को एज एज अ चैलेंज यदि आप लेना स्टार्ट कर देंगे तो आप देखेंगे कि एक अलग सी स्ट्रेंथ आपके अंदर आएगी और लाइफ आपकी और आगे बढ़ेगी। जो Dhanu Rashi के जातक हैं, ये एक वॉरियर होते हैं। मैंने देखा है इनके लाइफ में इनको बहुत प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं यूजुअली, और जहाँ ये डर जाते हैं वहाँ इनकी लाइफ ख़राब होना शुरू हो जाती है, और जहाँ ये एक योद्धा की तरह हर चैलेंज को एक्सेप्ट करना शुरू कर देते हैं, इनकी लाइफ आगे बढ़ती है। शायद यदि आप लोगों ने देखा होगा जो मैंने रिसेंटली सीरीज़ बनाई है तो मैंने बहुत विस्तार से बताया है धनु के बारे में। उस चीज़ पर ध्यान रखिएगा, आप एक योद्धा हैं, आप कभी भी किसी से ना ही डोमिनेट होने के लिए बने हैं, ना ही किसी से डरने के लिए बने हैं, और आप लाइफ में आगे बढ़ने के लिए ही बने हैं। चैलेंजेस को एक्सेप्ट कीजिए, आगे बढ़िए। एक चीज़ थोड़ी नकारात्मक आज हो सकती है, यदि आप पर कोई तंत्र क्रिया करी हुई है, थोड़ा मैं वर्ग कुंडली देख रहा हूँ, गुलिका मेरे को थोड़ा सा उसमें हिसाब लग रहा है, यदि आप पर किसी ने कोई तंत्र क्रिया करी है तो आज उसका नकारात्मक प्रभाव हो सकता है। यदि आज आपकी अचानक से तबीयत खराब होती है तो समझ जाइएगा कुछ तंत्र क्रिया आप पर हुई हुई है। लव लाइफ पे चलते हैं, सॉरी करियर पे चलते हैं। यदि नई जॉब ढूंढ रहे थे तो उसके लिए आज का दिन अच्छा है, कोई ना कोई नया ऑफर मिल सकता है। बिजनेस के हिसाब से ठीक ठाक सा दिन है, आज सोचेंगे ज़्यादा करेंगे कम। लव लाइफ की जहाँ तक बात है, ऐसा ऐसी बात लग रही है मुझे कि आप अपने पार्टनर को बस सुनाए जा रहे हैं, उनको कुछ ना कुछ बोले जा रहे हैं कि तुम में ये गलती है, तुम में ये गलती है, लेकिन अपनी गलतियाँ नहीं देख रहे। कोई भी परफेक्ट नहीं होता, आप में भी गलतियाँ होंगी, ठीक है, आपके पार्टनर में हो सकता है ज़्यादा गलतियाँ हों, लेकिन अपने ऊपर भी थोड़ा काम कीजिए। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, यहाँ पे सब कुछ ठीक ही लग रहा है, लेकिन मुझे लग रहा है कि एक बोरियत सी हो रही है, एक स्टेगनेशन सा आ गया है आपके वैवाहिक जीवन में, इस पर काम करना होगा। स्टूडेंट से यही कहूँगा कि <clears throat> ओवर कॉन्फिडेंट मत फील करें, वरना आगे चलकर यही चीज़ आपको परेशान करेगी। सेहत के हिसाब से फीवर हो सकता है आज, और एंग्जाइटी की प्रॉब्लम तो आप में रहती ही है वैसे, लेकिन वो थोड़ा ज़्यादा तंग करेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका लग्न अत्यंत बली है, थोड़ी अपनी फिजिकल सेहत का ध्यान दीजिए। उपाय है काली चालीसा और लक्ष्मी चालीसा का एक एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका आठ, कलर है आपका ऑरेंज और भाग्य प्रतिशत है पैंसठ परसेंट। आप चलते हैं Capricorn यानी कि मकर की तरफ। आज का दिन आपके लिए ठीक ठाक सा दिख रहा है, भाग्य का साथ मिलेगा, लेकिन पुरानी यादों में खोए रहेंगे और बार बार, और ये सुबह से ही स्टार्ट हो जाएगा कुछ ना कुछ। मैं ये नहीं कह रहा नकारात्मक यादें होंगी या नकारात्मक चीज़ें होंगी, लेकिन पुरानी दुनिया में ही आज खोए रहेंगे, उसके कारण जो प्रेजेंट है उसमें ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाएंगे। पर्सनल लाइफ में किसी से वाद विवाद हो सकते हैं और यदि वो स्टार्ट होते हैं तो वो बहुत बड़े लेवल पर जाकर अंत होंगे। तो कोशिश कीजिएगा कि ऐसी सिचुएशन से दूर रहें। भाग्य का साथ मिलेगा जैसे मैंने बता दिया है। कुछ नया सीखने की कोशिश कीजिएगा आज। आज रिटेंशन पावर अच्छी रहेगी, चीज़ों को समझने की, सोचने की, एनालाइज करने की क्षमता अच्छी रहेगी, तो इस चीज़ का उपयोग कीजिएगा। रात के समय अलग सी एक फीलिंग रहेगी, आप थोड़ा एक तो एंग्जाइटी भी रहेगी, उसके साथ थोड़ा फ्रस्ट्रेशन भी रहेगा, और ये दोनों चीज़ें मिलकर आपको बहुत परेशान करने वाली है। तो मैं यही कहूँगा कि शाम के समय ही थोड़ा मेडिटेशन कर लीजिए, पूजा पाठ कर लीजिए। इन छोटी सी चीज़ों से ही इस सब में एंग्जाइटी, फ्रस्ट्रेशन में बहुत फ़र्क आपको देखने को मिलेगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं आज यात्रा करनी पड़ सकती है जॉब के कारण, अपने कार्य से संबंधित कुछ भी यात्रा, वो आपके लिए यदि ऐसा मौका मिलता है तो आपके लिए फलदायक रहेगी। बिजनेस के हिसाब से अत्यंत शुभ दिन है, पैसा आएगा, मान सम्मान बढ़ेगा, बिजनेस की गुडविल बढ़ेगी। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप बहुत इंपॉर्टेंट क्रूशियल समय में अपने पार्टनर का साथ नहीं देते और यही चीज़ आगे चलकर आपके लिए प्रॉब्लमेटिक बनेगी। इस पे काम करना शुरू कर दीजिए, एक रिलायबल पार्टनर बनिए। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, यहाँ पे चीज़ें अच्छी दिख रही हैं, आज बहुत अच्छा दिन रहेगा। स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा नहीं है, बहुत परेशान रहेंगे, परप्लेक्स रहेंगे, कंफ्यूज रहेंगे। जहाँ तक सेहत की बात है, आपको सर से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है। ज़्यादा किसी पे आज भरोसा मत कीजिएगा वरना प्रॉब्लम होगी। आपके लिए उपाय यह है कि आपको काली चालीसा और लक्ष्मी चालीसा का दो दो बार पाठ करना है और एक बार लक्ष्मी माँ की आरती उतारनी है। शुभ अंक है आपका पाँच, कलर है आपका ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी फाइव परसेंट। आप चलते हैं Aquarius यानी कि कुंभ की तरफ। आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है, अत्यंत शुभ दिन है आज का। क्लैरिटी रहेगी, क्लैरिटी के साथ साथ आपको ये पता रहेगा कि आपकी लिमिटेशंस क्या है, क्या करना है आज, क्या नहीं करना, बहुत स्पष्ट रहेगा आपके मस्तिष्क में और इसीलिए दिन का फ़ायदा उठा पाएंगे। मुझे ये लग रहा है कि थोड़ा पैसों से संबंधित जो भी प्रॉब्लम आ रही थी रिसेंटली, आज उसका भी कुछ निवारण हो सकता है। मैं ये नहीं कह रहा कि सब कुछ ही सॉल्व हो जाएगा, लेकिन कुछ ना कुछ चीज़ें आगे बढ़ेंगी। नेगेटिविटी जो थी लाइफ में वो निकलती हुई दिख रही है आज। और दिन का मध्य भाग के बाद का समय तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि आज पूरे दिन, स्पेशली दिन के मध्य भाग के बाद भाग्य का संपूर्ण साथ मिलने वाला है, तो आज के दिन का लाभ उठाइएगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं थोड़ा फ्यूचर को लेकर बहुत उत्साहित रहेंगे और इसके कारण थोड़ा इम्पेशेंट भी रह सकते हैं। कभी-कभी कुछ बहुत अजीब सा व्यवहार आज आपका हो सकता है कार्य क्षेत्र में। पर्सनल लाइफ में सब कुछ अच्छा दिख रहा है, लेकिन कार्य क्षेत्र में कुछ इमेच्योर सा बिहेव बिहेवियर कर सकते हैं ओवर एक्साइटमेंट में, तो इस पर कंट्रोल करना है। जहाँ तक बिजनेस की बात है, अच्छा दिन रहेगा, थोड़े और रिस्पॉन्सिबल बनेंगे और उसका शुरुआत आज से कर देंगे तो और अच्छा रहेगा। लव लाइफ पे चलते हैं। यदि थोड़ी प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो थोड़ा सा धैर्य बना के रखिए, आने वाले समय में ये सारी प्रॉब्लम्स बहुत जल्दी दूर हो जाएंगी। धैर्य बनाने की बहुत ज़रूरत है। वैवाहिक जीवन में दिन अच्छा है, इमोशनल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, यदि कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम आज आपका बढ़ता है तो अच्छा रिजल्ट आएगा, अच्छा आपका परफॉर्मेंस एटलीस्ट रहेगा ही। सेहत के हिसाब से आज कुछ नकारात्मक ज़्यादा नहीं दिख रहा। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, ग्यारहवां स्थान अत्यंत बली है तो भाग्य का साथ भी मिलेगा और लाभ स्थान भी बली है, तो कुछ ना कुछ आपको आज अच्छा प्राप्त अवश्य होगा। आपके लिए उपाय है लक्ष्मी चालीसा का तीन बार पाठ कीजिएगा और लक्ष्मी जी की एक बार आरती कीजिएगा। शुभ अंक है छः, कलर है ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है 85 परसेंट। चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन की तरफ। एक कृतज्ञता का भाव रखिएगा, एक ग्रेटिट्यूड का भाव रखिएगा सबके प्रति। कुछ अच्छा आपके साथ हुआ है, किसी ने अच्छा आपके साथ किया था, किसी ने आपकी मदद करी थी, तो आज उनके कांटेक्ट में आइए, उनको thanks बोलिए, उनके लिए एक धन्यवाद का शब्द का प्रयोग कीजिए। कृतज्ञता आपके लिए आज बहुत महत्वपूर्ण रहेगी। अगर अच्छा हो रहा है, आपने भगवान से मांगा था कि कुछ अच्छा हो जाए, तो भगवान के प्रति भी कृतज्ञ रहिएगा। तो ऐसा यदि आप करेंगे, आप दिन की शुरुआत में ही कुछ इस भाव में रहेंगे तो पूरा दिन आपका बहुत अच्छा रहेगा। ऐसा लग रहा है कि पर्सनल लाइफ में थोड़ी बहुत किसी से छोटे लेवल पर तू तू मैं मैं हो सकती है, आर्गुमेंट्स हो सकते हैं, उसको अवॉइड कीजिएगा क्योंकि दिन बहुत अच्छा है, इसका आपको प्रयोग करना है, उपयोग करना है। जो मेहनत कर रहे थे उसके आज फल बहुत अच्छे देखने को प्राप्त हो सकते हैं। कुछ बहुत ही अच्छा भौतिक जीवन में, पर्सनल लाइफ में, फैमिली लाइफ में आज हो सकता है। आगे बढ़ी बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं और उसमें भी आज आपको सफलता मिलेगी। कुछ डिसीजन यदि पिछले दो तीन दिनों से नहीं ले पा रहे थे, वो डिसीजन भी आज आप बहुत अच्छी तरह से ले पाएंगे। तो दिन बहुत अच्छा है, इसका लाभ उठाना है। एक चीज़ कहूँगा, अपनी हेल्थ पर, अपने डाइट पर, अपने दिनचर्या पर ध्यान दीजिए, क्योंकि शायद वो अस्त व्यस्त हो गई है। उस पर काम करेंगे तो आपका जो आने वाला जीवन है वो भी और स्टेबल रहेगा। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं दिन ठीक है, कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करते हैं तो और अच्छा रहेगा। बिजनेस के हिसाब से ठीक ठाक सा दिन है। मुझे लग रहा है थोड़ा सा कभी कभी ध्यान भटक जाता है, क्योंकि या तो ओवरवर्क हो जाता है या फिर जो आप करना चाहते हैं शायद वैसा काम नहीं कर पा रहे, तो इसके कारण थोड़ा नकारात्मक तो नहीं कहूँगा, लेकिन बस थोड़ा सा ध्यान भटकेगा। लव लाइफ की जहाँ तक बात है, आप बातचीत तो कर रहे हैं लेकिन ऐसा लग रहा है एक दूसरे को समझ नहीं रहे हैं, और ये यदि होना शुरू हो जाता है तो लव लाइफ में प्रॉब्लम होती है, रोमांटिक लाइफ में प्रॉब्लम होती है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, यहाँ पे सब कुछ अच्छा रहेगा, एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह से आज समझ पाएंगे, इमोशनल कंपैटिबिलिटी अच्छी रहेगी और एक स्पिरिचुअल लेवल पर एक दूसरे से कनेक्शन रहेगा। स्टूडेंट्स से मैं यही कहूँगा, जो कार्य अटक रहे थे वो पूरे हो सकते हैं। जहाँ तक सेहत की बात है, उल्टा सीधा खाना खाने के कारण प्रॉब्लम हो सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका कार्यस्थान अत्यंत बली है, तो करियर में अचानक से आज कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको प्राप्त हो सकती है। आपके लिए उपाय है लक्ष्मी चालीसा का तीन बार पाठ करके उनकी एक बार आरती करनी है लक्ष्मी माता की, और साथ ही में काली चालीसा का भी आपको दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका पाँच, कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी फाइव परसेंट। तो ये था Aaj Ka Rashifal. चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए।